नमस्कार, आज के वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है, आज बात करेंगे कि जन्म कुंडली में केंद्र त्रिकोन राज्योग क्या है, केंद्र त्रिकोन राज्योग के क्या फल है, जन्म कुंडली में केंद्र त्रिकोन राज्योग को देखते कैसे है, केंद्र की बात करें तो जन्म कुंडली में के चार भाव, लगन यानि प्रतम भाव, चतुरत भाव, शप्तम भाव और दशम भाव को केंद्र भाव कहा गया है, वहीं पंचम भाव और नवम भाव को त् पमाना गिया है। ऐसा कहा गिया है कि जो भागिसाली व्यक्ति होते हैं उनके जन्म कुंडली में केंद्र त्रिकोन राजियों का निर्मान होता है। जन्म कुंडली में लगन चाहे जो भी हो मेश लगन रहे ब्रिशब लगन रहे मितुन लगन रहे जो भी लगन हो त्रिकोन के स्वामी लगनेश के मित्र ही होते हैं केंद्र की व्याख्या करें तो यह चार भाव व्यक्ति के जीवन में बहुत ही महत्व पूर्ण भाव हैं प्रथम भाव जिसे लगन कहते हैं वहां से आपके व्यक्तित्तु का विचार होता है वही चतुरत भाव से सुख का सब्तम भाव से दामपत्य सुख यानि वयवाहिक जीवन का और दशम भाव से आपके कर्म का विचार किया जाता है तो इससे आप समझ सकते हैं कि जन्म कुंडली में केंद्र का क्या महत्व है वही त्रिकौन की बात करें तो पंचम भाव से ज्ञान का और संतान का विचार किया जाता है और नवम भाव आपके भागी का भाव है आपके धर्म का भाव है आईए जानते हैं कि जन्म कुंडली में केंद्र त्रिकौन राजयोग को देखते कैसे हैं जनम कुंडली में केंद्र भाव के स्वामी त्रिकुन भाव में हो और त्रिकुन भाव के स्वामी केंद्र भाव में हो तो केंद्र त्रिकुन राजयुक का निर्मान होगा जैसे मेश लगन का कुंडली है और मंगल पंचम भाव में हो और पंचम भाव के स्वामिय सुर्ज लगन में हो तो यह लगनेश और पंचमेश का राशी परिवर्तन हुआ यानि केंद्र और त्रिकुन का राशी परिवर्तन हुआ या पंचम भाव के स्वामी नवम भाव में हो नवम भाव के स्वामी पंचम भाव में हो चतुर्त भाव के स्वामी पंचम भाव में हो पंचम भाव के स्वामी चतुर्त भाव में हो इस तरह से जो चार केंद्र भी केंद्र तुर्कॉन राजयोग का निर्वान करेगा दूसरा केंद्र भाव में या तुर्कॉन भाव में केंद्र और तुर्कॉन के स्वामी की यूती हो यानि दो नोगरह एक साथ हूं केंद्र के स्वामी और त्रिकोन के स्वामी त्रिकोन भाव में अगर वैठ जाए तो यह सब से अच्छा योग माना गिया है तिसरा जो है वो है कि जन्म कुंडली में केंद्र भाव के स्वामी और त्रिकोन भाव के स्वामी की परसपर द्रिष्टी हो जाए जैसे मेश लगना है और मंगल पंचम भाव में हो और त्रिकोन के स्वामी यानि भाग्य भाव के स्वामी ब्रहश्पती ग्यार्वे भाव में हो तो यह ग्यार्य स्वाव में ब्रिश्पति के सब्तम दृष्टी मंगल के उपर और मंगल की दृष्पति के उपर तो यह दृष्टी योग बनने से भी केंद्र कोन राज्योग का निर्मान होगा केटेगरी वाइज अगर बात करें तो सबसे उत्तम माना गया है परिवर्तन यानि केंद्र और त्रिकुन के राशी परिवर्तन को सबसे सुमाना गया है को उसके बाद केंद्र और तिरकुं के ग्रहों की यूति हो जाए तो ये सब से सुभb annog यह कृति bard staff की यानि यह तीन प्रकार के यूति जन्म कुंडली में बने तो केंद्र, त्रिकुं राजयोग का निर्मान होगा क को यह राजयोग का फ़लिवूत होता है तो जिस ग्रह से यह राजयोग बन रहा हूँ जैसे जो दो ग्रहों से राजयोग बन रहा है केंद्र या तृकुन के स्वामी से हैं उनमें से किसी एक की महादसा आजाए और दूसरे की अंतरदसा हो तो वो समय सबसे सुभमाना गिया है कि इस प्रकार से आप जनम कुंडली में केंद्र तृकुन राजयोग को देखें साथ ही आप ग्रह के अवस्ताओं को भी अवस्ते देखें कि ये ग्रह फल देने में कितना सक्चम है आज के लिए इतना ही वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद